अज जिस बिल के बारे में हम सब बात कर रहे हैं कि हमारी सालेरी में से जो करोना महामारी हमारे पूरे देश में ग्लोबिली आई है उसके लिए हमारी सालेरी इसके 30% काटना है 30 नहीं 40 ले लीजिए 40 नहीं पूरे ले लीजिए पर हम MPs पर अन्याय मत कीजिए क्योंकि ये सदन में एक भी MP ऐसा नहीं है जिसने ये नहीं कहा है कि करोना महामारी के उपर हम समर्थन ये बिल को समर्थन करते हैं पर बीच में आने के बाद बोलते हैं MP Land Fund हमारे लिए बहुत जरूरी है और फिर हम इसका विरोत करते हैं तो 100% Ministry ने इस पर जरूर बात करना चाहिए और फिर ये बिल वापिस लाना चाहिए और इस पर बात करके हम जैसे नए लोगों पर फिर भी अन्याय मत कीजिए क्योंके नए शेत्र में से बहुत उमीदे लगा कर लोगों ने हम नए लोगों को चुन के लाया है क्योंकि एक मिनिस्टर को मैंने पिछले इंटर्वियू में सुना है कि एक साल में दस हजार करोड के काम मैंने मेरे शेत्र में किया है अरे हमें सिर्फ पांच करोड मांग किये पांच करोड साल बर में मिलते हैं वो तो हमारा अधिकार हमारा हक मत लीजिया हमारे से ज़ादा हमारे शेत्र के लोगों का अधिकार है तो वो अधिकार को ना मारते हुए मुझे पता है कि करोना महामारी में सिर्फ 8000 करोड से कुछ नहीं होना है 800 MP के 8000 करोड से ये महामारी को निप्टी नहीं जा सकती है इससे बहुत जादा बड़ा फन हमें लगेगा अधिक्ष महदे बहुत उमीदे हैं हम लोगों से हमारे शेतरों को जब phone आते हैं यह महामारी में जब ambulance देने की बारी हमारे शेतर में आई ठ्राइबल एरिया में जब ambulance देनी की बारी आ जिस तरीके से एक सांसद महादया ने अभी बोला है कि हमें अपना फंड देने के बाद जब कलेक्टर उसे रिजेक्ट करता है कि आपका फंड आपको नहीं दिया जाता गवर्मेंट की नॉम्स आई हुएं तो हम आपका फंड अभी आपको नहीं दे सकते हैं मुझे बताइए जब जरूरत मंद को हम एम्बूलंस नहीं दे पाएंगे तो ये महामारी से अगर आप नहीं पहुंच पा रहे हमारे डिस्ट्रिक में तो हम जैसे लोगों को अपने शेत्र में एम्बूलंस से लेके ऑक्सीजन से लेके वेंटी लेडर से लेके बात करने के लिए और काम करने के लिए औ आप हमारी सालेरी पूरी ले लीजिए पर हमारा फंड और हमारे लोगों का अधिकार आप हमसे मत लीजिए इतनी विनंती आप लोगों से करते हो और ये बिल्कु सब